आरती एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से आरती करना भगवान की पूजा का ही एक रूप है। हिंदू धर्म में लोग सम्मान के रूप में देवताओं की आरती करते हैं और यह आमतौर पर आग से जलती हुई घी तेल की बाती चढ़ाकर किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान कृष्ण की आरती चाहे सुबह, दोपहर और शाम देखने मात्र से व्यक्ति व्यापक रूप से शुद्ध हो जाता है। इसलिए भगवान कृष्ण की आरती करने से सकारात्मक और शुद्धिकरण प्रभाव पड़ता है। यदि कोई आरती प्रक्रिया में भाग लेता है और भक्ति सेवा के अन्य पहलुओं में सक्रिय है तो वे आध्यात्मिक रूप से तेजी से प्रगति कर सकता है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स आरती श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय नीचे निम्नलिखित नंबर उदाहरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उदाहरण। प्रत्येक मंदिर में भगवान का एक दिव्य रूप होता है और कोई भी इस रूप के बारे में आसानी से सोच सकता है। आरती के समय भगवान के दर्शन करने, भोग लगाने और देवता के स्वरूप का निरंतर चिंतन करने से व्यक्ति प्रथम श्रेणी का योगी बन जाता है। यह योग की सर्वोत्तम प्रक्रिया है। श्रीमद् भागवत छह दशमलव दो इकतालीस। शाम को गुंडिचा मंदिर के प्रांगण में अपना नृत्य समाप्त करने के बाद भगवान ने आरती समारोह देखा। इसके बाद वह अयतोता नामक स्थान पर गए और रात्रि विश्राम किया। चैतन्य चरितामृत मध्यलीला चौदह दशमलव छह पाँच। परिवार के बारह वर्ष से अधिक उम्र के किसी भी सदस्य को किसी प्रामाणिक आध्यात्मिक गुरुवार से दीक्षा लेनी चाहिए और घर के सभी सदस्यों को सुबह सुबह चार बजे से लेकर रात तक भगवान की दैनिक सेवा में लगे रहना चाहिए। रात दस बजे मंगला आरात्रिका, निरंजन, अर्चना, पूजा, कीर्तन, श्रृंगार, भोग वैकाली, संध्या आरात्रिका, पट, भोग, रात में शयन आरात्रिका आदि करके देवता की पूजा के अंतर्गत एक प्रामाणिक आध्यात्मिक गुरुवार का निर्देश। इससे गृहस्थों को अपने अस्तित्व को शुद्ध करने और आध्यात्मिक ज्ञान में तेजी से प्रगति करने में बहुत मदद मिलेगी। श्रीमद् भागवत दो दशमलव तीन बाईस।